नमस्कार दोस्तों, Apna Trader में आपका स्वागत है। और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप MIS को CNC या MIS को नॉर्मल में कैसे आप कन्वर्ट कर सकते हैं। तो जैसे शेयर्स के लिए जो है MIS मतलब होता है इंट्राडे और CNC मतलब होता है ओवरनाइट। तो इनको क्या आप आपस में चेंज कर सकते हैं? अगर कर सकते हैं तो क्या उसमें कुछ चार्जेस इन्वॉल्व हैं, इसकी हम बात करेंगे। इसी तरह से अगर आप futures and options में बात करें तो उसमें भी इंट्राडे के लिए MIS होता है और ओवरनाइट के लिए नॉर्मल होता है NRML। तो इनमें भी क्या आप आपस में कन्वर्ट कर सकते हैं? अगर कर सकते हैं तो उसमें क्या चार्जेस होते हैं, इसकी भी आप बात करेंगे। तो सबसे पहले हम समझते हैं, let's see आपने आज एक कोई शेयर खरीदा, मान लीजिए आपने आईसीआईसीआई का एक शेयर बाय किया, let's say जो भी प्राइस है, अभी मैं मार्केट प्राइस पे, और अगर मैं इसको मान लीजिए मैं CNC में बाय कर रहा हूँ, ठीक है, तो अभी मैंने मार्केट प्राइस पे ये एक शेयर जो है ये CNC में बाय किया, आप ऑर्डर में देख सकते हैं कि एग्जीक्यूट हो गया है एक आईसीआईसीआई का, ये आप देख सकते हैं CNC में है, ठीक है। तो अब ये CNC में आपको यहाँ पे दिखाई देगा, देखिए ये आपके यहाँ पे पोजीशन में दिखता है, जो आपका डे ट्रेड जो भी होगा वो आपको पोजीशन दिखेगा, और यहाँ पे ये क्लियर है कि ये CNC में है। आज अगर आपने इसे CNC में बाय किया है तो क्या आप इसको MIS में कन्वर्ट कर सकते हैं? जी बिल्कुल कर सकते हैं। उसके लिए क्या करना पड़ता है, आपको इस एरिया में आप कहीं भी टैप कीजिए इस तरीके से और आपको ये ऐड और एग्जिट का ऑप्शन दिखेगा। इसी में नीचे ऑप्शन छुपा रहता है, आप इसको यहाँ से पकड़ के आप ऊपर खींच के लेके जाएंगे इस तरीके से और नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा कन्वर्ट पोजीशन। ये कन्वर्ट पोजीशन जो है ये आपका यूज होता है MIS को CNC में कन्वर्ट करने में या CNC को MIS में कन्वर्ट करने में, तो दोनों तरीके से, ठीक है। तो अभी आप ये देख सकते हैं कि ये CNC है, तो इसको हम MIS में कन्वर्ट करेंगे तो यहाँ क्लिक करेंगे, नीचे जाएंगे और इस पर क्लिक कर देंगे। अगर आप मान लीजिए यहाँ मेरे पास 100 पोजीशन होती तो आप जरूरी नहीं है कि पूरी 100 की 100 कन्वर्ट करें, आप हो सकता है उसमें से आधी कन्वर्ट करें, जितनी आपकी मर्जी है उतनी आप कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इसको आपको जो है वो CNC से MIS में कन्वर्ट करना है। तो देख लीजिए अभी CNC दिखा रहा है और ये आप MIS में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए आपकी पोजीशन MIS में कन्वर्ट हो गई है। अब इसमें लोग पूछते हैं कि क्या इसमें पैसा लगता है, तो देखिए आप ये कन्वर्जन चाहे 100 बार करें, ठीक है, ये CNC से मैंने MIS में कन्वर्ट कर दिया, फिर MIS से मैं दोबारा जाके इसको मैं फिर यहाँ से देखिए ये फिर मैं CNC में कन्वर्ट कर सकता हूँ, फिर से क्लिक करूँ, ये फिर CNC में कन्वर्ट हो गया। मैं चाहूँ जितनी बार इसको मैं करूँ, ये कन्वर्जन के कोई चार्जेस नहीं है, ठीक है। चार्जेस किस चीज के लगते हैं, देखिए ये आप जो आप समझ लीजिए कि चार्जेस होते क्या हैं। अगर आपने सेम डे बाय और सेल दोनों किया, तो चाहे वो आपने MIS में किया हो चाहे वो CNC में किया हो, वो MIS काउंट होता है इंट्राडे। फिर से समझ लीजिए, सेम डे, सेम डे आपने बाय भी किया और सेल भी कर दिया, या पहले सेल किया बाद में बाय किया, वो चाहे आपने CNC में किया हो या MIS में किया हो, वो MIS काउंट होता है और आपको MIS की तरह के चार्जेस लगते हैं। ठीक है, लेकिन मान लीजिए आपने पहले MIS में बाय किया और बाद में उसको कन्वर्ट करके CNC कर लिया और उसको होल्ड किया ओवरनाइट के लिए और वो आपकी होल्डिंग में आ गया अगले दिन, तो आपको चार्जेस CNC टाइप्स लगेंगे, MIS टाइप नहीं, क्योंकि MIS में आपको पता है बीस रुपए तक आपको जो है वो ब्रोकरेज के चार्जेस लगते हैं, जबकि CNC में नहीं लगते हैं। CNC में आपको जो है वो ब्रोकरेज आपका ज़ीरो होता है, ब्रोकरेज नहीं लगता है। तो वो इस पर डिपेंड नहीं करता है कि आपने ऑर्डर MIS में प्लेस किया है या CNC में, वो डिपेंड करता है कि आपने ऑर्डर को इंट्राडे करके क्लोज कर दिया है या कैरी फॉरवर्ड किया है। अगर कैरी फॉरवर्ड किया है तो CNC के चार्जेस लगेंगे, इंट्राडे किया है तो MIS के चार्जेस लगेंगे। इसी तरह से अगर आप ऑप्शन में जब ट्रेड करते हैं तो सेम देखिए, ये MIS में बाय किया हुआ है, ये मेरा आज का ट्रेड है, ये सौ MIS में बाय किया हुआ है, इसको मैं इसी तरीके से क्लिक करके नीचे जाके कन्वर्ट पोजीशन में मैं इसको नॉर्मल में कन्वर्ट कर सकता हूँ। तो वही मैं इस पर क्लिक करूंगा और ये नॉर्मल में कन्वर्ट हो जाएगा। futures and options में नॉर्मल और CNC में चार्जेस में फ़र्क नहीं होता है, सेम चार्जेस होते हैं दोनों में, लेकिन सिर्फ ये फ़र्क होता है कि आप इसको कैरी फॉरवर्ड कर रहे हैं या सेम डे आप उसको क्लोज कर रहे हैं MIS में। ठीक है, तो अभी मैं फिर से दिखा देता हूँ। ये जैसे मान लीजिए कि ये नॉर्मल है, मैं इसको फिर से कन्वर्ट करना है तो मैं यहाँ कन्वर्ट पोजीशन में जाके दोबारा इसको MIS में मैं कन्वर्ट कर देता हूँ। मैं MIS में क्यों रख रहा हूँ कि शायद इसको मैं अभी डे के एंड में मैं क्लोज करना चाहूँगा, अगर नहीं करना चाहूँगा तो मैं इसको दोबारा नॉर्मल में मैं कन्वर्ट कर दूंगा, अगर नेक्स्ट डे मुझे इसको कैरी फॉरवर्ड करना है तो। तो ये बहुत सिंपल सा प्रोसेस है गाइज। फिर से समझ लीजिए, आपके चार्जेस आप MIS में बाय कर रहे हैं या CNC में बाय कर रहे हैं उस पर डिपेंड नहीं करता है। देखिए ये जैसे मैंने MIS में बाय किया है या उसे CNC में रखूं मैं, चार्जेस उस पर डिपेंड नहीं करते हैं। आपके चार्जेस डिपेंड करते हैं कि क्या आपने उसको सेम डे क्लोज कर दिया या नहीं। अगर वो सेम डे क्लोज हो गया तो वो इंट्राडे ट्रेड है और MIS के चार्जेस लगेंगे। अगर आपने सेम डे क्लोज नहीं किया और उसको जो है वो कैरी फॉरवर्ड किया अपनी होल्डिंग्स में तो आपको CNC वाले चार्जेस लगेंगे। सो आई होप आपको समझ में आया होगा। सो दैट्स इट गाइज. अगर वीडियो आपको समझ में आया हो तो गाइज नीचे लाइक जरूर कीजिएगा, और यार बहुत कम लोगों ने सब्सक्राइब किया हुआ है चैनल को, भाई प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। आ, इसी तरह के बहुत सारे वीडियो मैं आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। तो अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगा हो तो गाइज प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। That's it, bye bye, take care.